खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, ताकतवर जिस्म एक दिन ढल जाता है, पद और ओहदा भी एक दिन समाप्त हो जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा इंसान ही रहता है। किसी इंसान के आज को देख करके उसके भविष्य का मजाक मत उड़ाओ, क्योंकि समय में इतनी शक्ति है कि वो कोयले को धीरे धीरे हीरे में बदल ही देती है। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal Shrimali, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में। और आज का राशिफल यानी कि 27 मई के इस विशेष एपिसोड में आप सभी से माफी मांगना चाहूंगा कि 26 मई का एपिसोड मैं नहीं दे पाया, क्योंकि कुछ कैमरे की गलती के कारण या फिर कैमरे में कुछ गलत होने के कारण हम एपिसोड लास्ट मोमेंट तक कोशिश करते गए कि शूट हो जाए, पर नहीं हो पाया। तो ऐसे में आप सभी से माफी मांगना चाहूंगा 26 तारीख के लिए, पर 27 तारीख का एपिसोड फिर से एक बार हम आ चुके हैं। इसी के साथ मैं आप सभी को बधाई और शुभकामनाएं भी देना चाहता हूं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज तारीख 27 मई 2022 है और दिन शुक्रवार का है। आज के विशेष उपाय में दक्षिणा का महत्व क्या है, यानी कि जो पंडित जी को आप दक्षिणा देते हैं उसका महत्व क्या है, यह इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा। संवत दो हज़ार उन्यासी यानी कि 2079 का ज्येष्ठ कृष्ण पक्ष चल रहा है। द्वादशी तिथि है सुबह ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट तक, जिसके बाद में त्रयोदशी तिथि आरंभ होगी। अश्विनी नक्षत्र रहेगा और मेष राशि का आज के दिन चंद्रमा रहेगा। ऐसे में राहु काल का समय आज के दिन सुबह के साढ़े दस बजे से लेके बारह बजे तक का है। पर यहां पे ये बात ध्यान रखने की जरूरत है कि ये इंडियन स्टैंडर्ड टाइम के अनुसार है। मान लीजिए कि आप कहीं बाहर रहते हैं भारत से, यानी कि कोलंबो में रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं, सिडनी में रहते हैं, टोरंटो में कहीं पे रहते हैं, तो ऐसे में ये जो राहुकाल का समय है ये आपके काम नहीं आ सकता। और इसका रीज़न ये है कि राहुकाल की कैलकुलेशन यानी कि गणना जो है वो सिर्फ और सिर्फ सनराइज के समय से की जाती है। तो ऐसे में अगर आप स्वयं के लिए पता करना चाहते हैं कि राहुकाल का समय होगा क्या, जहां पे आप रहते हैं वहां के लिए क्या समय राहुकाल का है जिसमें कोई भी बड़ा काम आपको नहीं करना चाहिए, तो उसकी कैलकुलेशन के लिए एक स्पेसिफिक वीडियो इसी चैनल पे मैंने बनाया हुआ है। उस एपिसोड को अगर आप देख लें एक बार, सिर्फ एक बार देखने की जरूरत है, तो उसके साथ में जो भी भ्रांतियां हैं वो भी खत्म हो जाएगी। कैलकुलेशन इतना सिंप्लीफाइड तरीके से किया हुआ है कि एक बार देखने पे बच्चा भी राहु काल समय निकाल सकता है। फिर बात आती है शुभ चौघड़िया मुहूर्त की, जिसमें कोई भी शुभ काम हुआ, कोई भी मांगलिक काम हुआ, कोई भी बड़ा डिसीजन हुआ, कोई बड़ी ट्रैवल हुई, वो इस समय में करने से आपको बहुत ज़्यादा शुभता प्रदान होती है। तो ये समय है सुबह के साढ़े सात बजे से लेके साढ़े दस बजे तक। और ऐसे में अगर यात्रा करने वाले हैं तो पूर्व दिशा और दक्षिण दिशा में आज के दिन की हुई यात्रा आपके लिए शुभ और लाभकारी जरूर सिद्ध होगी। पर दिशाशूल दोष यानी कि आपको ट्रैवल में विघ्न आना, परेशानी आना, जिस चीज के लिए आप निकले हैं, जिस गोल को लेकर के आप निकले हैं, जो चीज निश्चय करके निकले हैं, उसके अंदर विघ्न आना, परेशानी आना या उसका पूरा ना होना, वो पश्चिम दिशा और नैऋत्य यानी कि साउथ वेस्ट दिशा में अगर आप यात्रा करेंगे तो ये परेशानी देखने को मिल सकती है। पर इसका भी तोड़ जरूर है, यानी कि दिशाशूल दोष का परिहार करने के लिए अगर आप जौ का उपयोग करके अपनी यात्रा आरंभ करें तो आपके लिए शुभ रहेगा। वहीं पे एक टोटका है, यानी कि बहुत सिंपल सा एक उपाय है। टोटके का मतलब छोटा सा सिंपल सा उपाय होता है, तो वो है चार लौंग लेने हैं, साबुत लौंग, और उन लौंग को अपने घर की चौखट पे रख के उसके ऊपर पैर रख के फिर आप बाहर निकले। बस बात यहाँ पे ये ध्यान रखनी है, वापस मुड़ करके नहीं देखना। एक बार जब आप घर से बाहर जा रहे हैं, जो भी आपके पास में फाइल्स हैं, हर चीज़ आपने सिक्योर कर ली, उसके बाद में आप ट्रैवल के लिए बाहर निकलिए, उस चार लौंग जो आपने चौखट पे रखे हैं उस पर पैर रख के फिर अपनी यात्रा आरंभ कीजिए। तो इससे ये ऐसा टोटका है, ऐसा उपाय है कि चाहे कोई भी दिन हो, ये कारगर जरूर सिद्ध होगा। फिर बात आती है राजयोगों की। तो आज के दिन सूर्योदयकालीन कुंडली में संख्या केदार योग, वरिष्ठ योग, वैशी योग, काहल योग, लक्ष्मी योग, दरुधरा योग का आपको साथ मिलने वाला है। अगर आप भी स्वयं के लिए ये जानना चाहते हैं कि आपकी कुंडली में राजयोग कौन से हैं, दुर्योग कौन से हैं, आपको सक्सेस कब मिलेगी, अगर आपकी शादी नहीं हो रही तो कब हो सकती है, कैसा आपको पार्टनर मिलेगा, आपके जन्म स्थान से कौन सी दिशा में आपको यहाँ पे प्रयास करना चाहिए। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं पर बिजनेस में लॉस के बाद में लॉस मिल रहा है, प्रॉफिट देखने का मौका नहीं मिल रहा, सक्सेस नहीं मिल पा रही, तो क्या करें? जॉब में परेशान है, आप सोच रहे हैं कि जॉब करें या बिजनेस करना शुरू करें, तो ऐसे में आपका सही समय कब आने वाला है? तो ये सारे सवाल और ऐसे अनेकों सवाल, इन सभी के समाधान या उत्तर आपको मिल सकते हैं। बस बात यही है कि साइड में जो नंबर्स दिए हैं इस पे संपर्क करके अपनी कुंडली की सारी डिटेल्स आपको देनी होगी। और यहीं पे जो लखनऊ में लोग रह रहे हैं उनके लिए हम 28 और 29 तारीख को लखनऊ में आकर के मिलने वाले हैं आप सभी से। अगर आप लखनऊ में रह करके हमसे मिलने आना चाहते हैं, अपना कुंडली विश्लेषण करवाना चाहते हैं या सिर्फ और सिर्फ ऐसे ही आकर के मिलना चाहते हैं, तो ज़रूर आइए और हमसे मिलिए और हम बात करते हैं आपकी कुंडली की।
अब बात आती है लाख रुपए की। तो मेहनत तो सफलता की चाबी है और मेहनत हर एक इंसान जरूर करता है, सिर्फ अपनी जिंदगी को जीने के लिए। लेकिन सफल वो होता है जो दूसरों से ज्यादा मेहनत करता है। तो ऐसे में एक सवाल उठता है कि जो कारीगर है, जो मेहनत करने वाला मजदूर है, वो तो हम सभी से ज्यादा मेहनत करता है, पर वो श्रम करता है। इसका उपयोग जब करते हैं तो वो मेहनत असली मेहनत कहलाती है। भूमि पेडनेकर का आपने नाम सुना होगा, रणदीप हुड्डा का आपने नाम सुना होगा, जो हिंदी सिनेमा के स्टार हैं। उनके मेहनत के चलते वह इस मुकाम पर हैं कि कोई उनका मुकाबला नहीं कर सकता। कोई उनके पीछे बॉलीवुड सेलिब्रिटी का हाथ नहीं, कोई इस चीज के अंदर एक्सपीरियंस नहीं, टोटली डिफरेंट फील्ड से आकर के यहां पे आना, सिर्फ और सिर्फ अपने एक्टिंग को एक नया रूप दिया है। वो अपनी फिल्म में दिखाए गए कैरेक्टर के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार है, जैसे कि अपने वजन को बढ़ा लेना या इतना कम कर लेना कि उनके अपने भी उनको नहीं पहचान पाते। श्रम तो यही होता है और इसका उपयोग साथ में करना होता है। आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और सबसे पहले बात करूंगा मेष राशि की। तो मेष राशि के लिए राशि भाव में ही चंद्रमा है, जो बहुत ज्यादा आपको पॉजिटिविटी प्रदान करता है, पर नक्षत्र तारा में प्रत्यारी तारा का साथ मिलने से कुछ नेगेटिविटी, कुछ विघ्न आपको जरूर देखने को मिलने वाले हैं। ऐसे में अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स का आपको साथ मिलना ओवरऑल 70% पॉजिटिविटी आज के दिन आपको प्रदान करने वाला है। ऐसे में इन्वेस्टमेंट से कोई भी लाभ मिलना, कोई भी मैच्योरिटी, आपके जो इन्वेस्टमेंट्स किए हुए हैं उसकी मैच्योरिटी के द्वारा आपको फंड्स मिलना, ये देखा जा सकता है। आप छोटे-मोटे काम करके भी अपनी जो डेली दिनचर्या के अंदर जो खर्चे हैं उसको निकालने में सक्षम जरूर आज के दिन रहेंगे और पॉजिटिविटी आपको देखने को मिलेगी, हर किसी से सपोर्ट देखने को मिलेगा। जो काम आपके अटक रहे हैं उसके अंदर आपको हाथ बटाने वाले लोग आज जरूर मिलने वाले हैं। ऐसे में चाहे आप बिजनेसमैन हैं तो बिजनेसमैन के लिए भी कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी आपको विघ्न देखने को मिलता है तो उसमें आपको बाहर निकलने के रास्ते 100 मिलेंगे। अच्छे लोगों से मुलाकात होगी, अच्छी डील्स आज के दिन करने को मिलेगा और ऐसे ही समय में प्रॉफिट्स अच्छे कमाने को मिलते हैं। ऐसे में परिवार का भी पूरा सपोर्ट मिलता है और खास तौर पे ऐसे समय के अंदर अपने पिता से बहुत अच्छे रिश्ते बनते हैं, बहुत अच्छे से बात होती है और उनकी जो एक्सपीरियंस है, जो उन्होंने अपनी जिंदगी जी है, उससे कुछ बहुत ही ज्यादा अनमोल यहाँ पे बोला जाए आइडियाज या तो फिर जो उनकी बहुत ज्यादा पूंजी जिसे बोला जा सकता है वो आपके साथ में शेयर की जा सकती है। घर परिवार का तो सपोर्ट मिल ही रहा है, ऐसे में सुख सुविधाओं में भी कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली।
आज के लिए शुभ रंग आपके लिए रहेगा व्हाइट कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। तो वृषभ राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, जो कि नेगेटिव माना गया है। यह आपको इमोशनली इंबैलेंस करने का काम करेगा, पर यहाँ पे संपत तारा का साथ मिल रहा है जो कि बहुत पॉजिटिविटी देता है। और ऐसे में ही अष्टक वर्ग में भी 21 डॉट्स का होना आप मान सकते हैं कि 67% यहाँ पे सपोर्ट मिल रहा है। कोई भी चीज जो गलत हो सकती है, खराब हो सकती है, उससे बचाव के रास्ते जरूर हैं। तो आज के दिन खास तौर पे सबसे पहले दो चीजों का आपको ध्यान रखना है कि कहीं पे भी किसी का झगड़ा हो रहा है, किसी की यहाँ पे कोई कहा सुनी चल रही है, तो उसमें बीच में नहीं कूदना। चाहे आप किसी के साथ में गलत होता हुआ नजर आ रहा है आपको, तो स्वयं को उसके बीच में डाल करके बीच बचाव करना या फिर किसी को रोकना, तो वो चीज करने से आपको नुकसान हो सकता है। और दूसरा, आज के दिन कोई भी प्रॉपर्टी को लेकर के कमिटमेंट देना, परचेज या सेल करना, या तो फिर टोकन मनी लेना, ऐसा कोई भी काम मत कीजिएगा। आप फंस सकते हैं किसी के दूसरे के बनाए हुए जाल में। ऐसे में आज स्त्रियों से या तो फिर स्त्रियों पर, अपने घर की महिलाओं पर आप बहुत ही ज्यादा खर्चे करेंगे, उनको बहुत ही ज्यादा खुश करने की कोशिश करेंगे। चाहे कोई भी आप चीज बोलिए कि किसी के साथ में मनमुटाव चल रहा था, तो उसको सुलझाने के तौर पे आप उन पे खर्च करेंगे। चाहे आप खर्च जरूर कर दीजिए, पर इससे उनका प्यार वापस मिल जाए, ये चीज आज के दिन तो देखने को नहीं मिलने वाली। आज जो भी काम कर रहे हैं उसमें परेशानियां थोड़ी बहुत देखने को मिल सकती है, पर क्योंकि 67% सपोर्ट मिल रहा है तो यहाँ पे इस चीज की आप निश्चिंत होकर के आगे बढ़ सकते हैं कि परेशानियां जो भी हैं उनको फाइट करते हुए आप आगे जरूर बढ़ जाएंगे। बस किसी के ऊपर हावी नहीं होना है, अपने शब्दों को बहुत सोच समझ करके फिर बोलने की जरूरत है, चबा चबा करके बोलने की जरूरत है। और यात्रा करने से पहले अपने पास में जो भी चीजें हैं उसको एक बार सही तरीके से ऑर्गेनाइज करके फिर यात्रा करनी है, क्योंकि आज ट्वेल्थ हाउस का चंद्रमा है, इमोशनली इंबैलेंस करने का काम करेगा। डिसीजंस लेने में आपको यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। इसी के साथ में शुभ रंग जो है वो रहेगा आपके लिए ऑरेंज कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं मिथुन राशि की, तो इलेवेंथ हाउस का चंद्रमा है, ये पॉजिटिव है। अधिमित्र तारा का साथ मिल जाता है, ये और भी शुभता देता है। और अष्टक वर्ग में तो 28 डॉट्स होने से आज के दिन को चार चांद लग सकते हैं। ऐसे में कोई भी नया काम की शुरुआत हो, कोई भी मांगलिक काम की शुरुआत हो, या तो फिर बिजनेस करने वाला आज के दिन मार्केट में उतर करके अपना पैसा जो दिया हुआ है उसे वापस कलेक्ट करने निकल रहा हो, हर तरफ से जो चीज आप सोच करके आज के दिन बाहर निकलेंगे वो जरूर आप करके वापस घर लौटेंगे। ऐसे समय में आसपास के लोगों के ऊपर से, चेहरों के ऊपर से पर्दा भी उठने के अंदर आज के दिन आप देखेंगे कि कौन आपका मित्र है और कौन शत्रु है। कौन शत्रु होके मित्र बनके आपके पास में खड़ा था और कौन मित्र आपसे दूर खड़ा होकर के शत्रुता निभा रहा था।
स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ा आपको संभल करके रहने की जरूरत है। आज ये जरूर बोला जा सकता है कि कोई बीमारी थी तो उसकी रिकवरी हो सकती है, पर कोई भी ड्राइव करते समय, कहीं पे भी ड्राइव करते समय अपनी कंसंट्रेशन को इधर-उधर मत जाने दीजिएगा, फोन पे बात करते हुए मत कीजिएगा ड्राइव, क्योंकि परेशानियां उसके थ्रू आपके लिए खड़ी जरूर हो सकती हैं। परिवार का सपोर्ट पूरा मिलने वाला है, प्यार पूरा मिलने वाला है और जहां पे भी सुख सुविधाओं में कमी लगती थी, आज वो कमी काफी हद तक कम हो सकती है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लिए टेंथ हाउस में चंद्रमा है, ये पॉजिटिव है। क्षेम तारा का साथ ये भी पॉजिटिव और अष्टक वर्ग में 24 डॉट्स का होना ये भी पॉजिटिव। तो ओवरऑल 100% पॉजिटिविटी आज के दिन देखने को मिलने वाली है। ऐसे समय में कोई भी इन्वेस्टमेंट्स करना, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट्स करना आपके लिए अच्छा है। कोई भी प्रॉपर्टी के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं उसका अच्छा है। जो भी शेयर मार्केट के अंदर इन्वेस्टमेंट्स करते हैं तो उनके लिए भी आज का दिन अच्छा है। ऐसे में भारत के बाहर जो भी सट्टा खेलने वाले लोग हैं, जो भी गैम्बलिंग करते हैं या तो फिर बेटिंग का काम करते हैं, उनके लिए आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा बीत सकता है। जो आप सोच करके बैठे थे कि इतनी कमाई तो हो ही जाएगी, उससे बेहतर करके आज निकलेंगे। ऐसे में अपने काम से संतुष्टि मिलना, सेटिस्फैक्शन मिलना, उसके थ्रू रिकग्निशन मिलना, ये देखा जा सकता है। अच्छा खासा धन कमाने को भी आपको मिलेगा। और जो भी यहाँ पे लोगों के बीच में जाते हैं लोग, यानी कि मोटिवेशनल स्पीकर्स हो गए या तो फिर एस्ट्रोलॉजर्स हो गए या पब्लिक फिगर्स हो गए, पॉलिटिशियंस हो गए, यूट्यूबर्स, इंस्टाग्रामर्स हो गए, इन्फ्लुएंसर्स हो गए, उनके लिए भी आज का दिन बहुत ज़्यादा अच्छा है, सफलताओं से भरा हुआ है। शुभ रंग इसमें रहेगा आपके लिए गोल्डन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 5। अब बात करते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, जो कि आपको मिले जुले प्रभाव देने वाला काम करता है, यानी कि जहां पे कुछ अच्छा है तो बुरा होने की संभावनाएं भी रहती हैं। पर ऐसे में विपत तारा का साथ मिल जाने से जो खराब हो सकता है उसको यहाँ पे ज्यादा बल मिलेगा। और अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स होने से आप लगभग बोल सकते हैं कि आपका दिन 50% सपोर्ट का रहने वाला है, जिसके कारण मन में अशांति होना, डिप्रेशन फील करना, ये देखा जा सकता है। पर काम के अंदर कहीं पे भी परेशानी नहीं आएगी, यानी कि इमोशनली बहुत ज़्यादा ड्रेन्ड महसूस हो सकता है, किसी चीज़ को लेके उदास महसूस हो सकते हैं, घर परिवार के अंदर पिताजी ने कुछ बोल दिया उस चीज़ को लेकर के दुखी हो सकते हैं, पर इसका कोई भी असर आपके काम पर पड़ता हुआ नहीं नजर आएगा। और यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि इमोशनली बहुत ज़्यादा ड्रेन्ड होने के कारण अपने काम से अगर आप हाथ छुड़ाते हैं, हाथ झटक देते हैं, तो बिना बात के कामों के अंदर अपने आप को व्यस्त रखेंगे और बहुत ज़्यादा आपके ऊपर यहाँ पे आज के दिन रुपयों का नुकसान देखा जा सकता है। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ग्रे कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर 9। आइए अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है जो नेगेटिव है।
पर यहाँ पे अधिमित्र तारा का साथ मिलना, अष्टक वर्ग में भी थर्टी डॉट्स, ये शानदार तरीके से आपको सपोर्ट देने में सक्षम जरूर है। तो ऐसे में 67% सपोर्ट मिलने के कारण आज के दिन घर परिवार के अंदर कलह कलेश का वातावरण जरूर मिलेगा, पर उससे बाहर निकलने में आप यहाँ पे सफल होंगे। यहाँ पे एक चीज का जरूर ध्यान रखना है, एक तो खाने पीने का और दूसरा गाड़ी चलाने का। अगर स्वयं गाड़ी चलाने वाले हैं तो दुर्घटनाग्रस्त हो सकते हैं, अपने साथ में किसी और को भी यहाँ पे जख्म पहुंचा सकते हैं या तो फिर ये बोला जाए चोट पहुंचा सकते हैं। तो इस पे थोड़ा आपको ध्यान रखने की जरूरत है, हो सके तो स्वयं ड्राइव ना करें। पर हेल्थ वाइज यहाँ पे पैचेस की समस्या, हिस्टीरिया की समस्या आपको देखने को मिल सकती है, इस पे थोड़ा कंट्रोल करने की जरूरत है। चाहे सपोर्ट क्यों ही ना मिल रहा हो आपको, पर स्वयं गलती करने के कारण या तो फिर इमोशनली ट्रबल्ड होने के कारण आप अपने लाइफ पार्टनर से, अगर शादीशुदा है तो लाइफ पार्टनर से, अगर अनमैरिड है तो अपने सपोजिट पार्टनर से यहाँ पे कुछ ऐसी बातें हो सकती है जिसके कारण रिश्तों में दरार आ सकती है, तनावपूर्ण माहौल बन सकता है और उसको सुलझाने के लिए यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा आपको एफर्ट्स डालने की ज़रूरत पड़ेगी। पर ओवरऑल देखा जाए तो चाहे कोई भी नेगेटिविटी आपके पास में हो, सपोर्टिंग हैंड आज के दिन आपको ज़रूर मिलेगा। कोई ऐसा दोस्त, कोई ऐसा यहाँ पे रिश्तेदार आपके लिए ज़रूर सामने आएगा जो आपको सपोर्ट देगा या फिर किसी भी तरीके से जो हेल्प चाहिए है वो देगा। आज का दिन बोला जा सकता है कि हेल्थ वाइज थोड़ा परेशानियों से भरा हुआ है, पर ऐसा कुछ भी नहीं जिसको आप आराम से बिना किसी परेशानी के निपटा ना सकें। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए क्रीम कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फोर। अब बात करते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में ही चंद्रमा है, संपत तारा का साथ भी मिल जाता है, अष्टक वर्ग में 27 डॉट्स भी मिल जाते हैं, तो जिसके कारण 100% पॉजिटिविटी मिल रही है। ऐसे समय में अपने लाइफ पार्टनर के नाम पे कोई इन्वेस्टमेंट करना, कोई प्रॉपर्टी खरीदना, कहीं पे भी किराए का मकान या तो फिर कुछ ढूंढ रहे थे तो अपने लाइफ पार्टनर के नाम से अगर अग्रीमेंट बनवाते हैं तो आपके लिए बहुत ज़्यादा आज का दिन शुभ रह सकता है, आपको इससे फ़ायदा ज़रूर देखने को मिल सकता है। यहीं पे जो बिजनेसमैन हुए तो बिजनेसमैन के लिए भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिन है, बहुत अच्छे से कमाने का मौका मिलेगा। और यहाँ पे खास तौर पे जो भी लोगों की दुकान का नाम, शोरूम का नाम अपने लाइफ पार्टनर के नाम से है, अपने घर की महिलाओं के नाम से है, तो उनको यहाँ पे आज के दिन जम करके कमाने का मौका ज़रूर मिलने वाला है। ऐसे समय में ही विद्यार्थियों के लिए भी आज का दिन बहुत ज़्यादा सफलताओं से भरा हुआ रहेगा। सरकारी काम करने वाले, सरकारी नौकरी करने वालों के लिए भी आज का दिन सुख शांति से पूरा भरा हुआ है। कोई भी परेशानी नहीं, वर्कलोड नहीं, तो आराम से आज का दिन बिता सकते हैं, बहुत ही अच्छे से शांति के साथ में आपका दिन बीतेगा। ऐसे में शुभ रंग आपके लिए रहेगा ब्लू कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर फाइव। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, ये पॉजिटिव है।
अष्टक वर्ग में 26 डॉट्स का होना यह भी आपके लिए पॉजिटिव है, पर प्रत्यारी तारा का साथ आपके लिए यहाँ पे पॉजिटिविटी कम करने का काम कर रहा है, जिसके कारण बोला जा सकता है कि 80% तक आपको यहाँ पे पॉजिटिविटी जरूर देखने को मिलने वाली है। जो भी चीजें आप कर रहे हैं उसमें आपको सफलता जरूर मिलेगी, पर 20% का जो वेरिएंस आप यहाँ पे देखेंगे ये है आपके जो भी आप काम कर रहे हैं उसमें परेशानी देखना, विघ्न देखना, या फिर सामने वाला जो कमिटमेंट किया हुआ है वो एक तरफ एक बार के लिए अपने कमिटमेंट से पीछे हट जाए। ऐसे में कर्ज मुक्ति भी आज के दिन आपको मिलेगी। कोई रोगों से परेशान थे, कोई बीमारी से परेशान थे, तो उससे भी छुटकारा आज के दिन मिल सकता है। एक अच्छा सही डॉक्टर मिल सकता है और सही दवाई मिल सकती है। ऐसे समय में आज के दिन कोई भी घर परिवार के अंदर किसी के साथ में मनमुटाव था, किसी के साथ में कोई विवाद था, तो उसको समाप्त करने में पहला कदम आप बढ़ा लीजिए, जीत में रहेंगे। आज जो भी काम कर रहे हैं, खासतौर पे यंगस्टर्स जो भी आज के दिन इंटरव्यू देने जाने वाले हैं, जो भी बड़े जो यहाँ पे जॉब कर रहे हैं, अपनी जॉब स्विच करना चाहते हैं और आज के दिन अपना रेजिग्नेशन डालना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए भी आज के दिन काफ़ी ज़्यादा शुभ बोला जा सकता है। परेशानियां कम होंगी और ऐसे में अगर कोई आपका इंटरव्यू वापस लेता भी है, यानी कि आप एग्जिट कर रहे हैं अपनी कंपनी से, तो ऐसे में जब आपका इंटरव्यू होगा तो वो भी काफ़ी हद तक आपके लिए पॉजिटिव ही सिद्ध होने वाला है। आज कमाने के मौके भी अनेक मिलेंगे और उसी कमाए हुए धन को सही तरीके से इन्वेस्ट करना, सही तरीके से यूटिलाइज करने के भी मौके आपको अनेक मिलने वाले हैं। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं धनु राशि की, तो धनु राशि के लिए राशि भाव से फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी डॉट्स, जो ओवरऑल सिचुएशन यहाँ पे थर्टी थ्री परसेंट आपके लिए सपोर्ट की बनाते हैं। ऐसे में घर परिवार वालों से परेशानी देखना या फिर किसी छोटी सी बात का राई का पहाड़ बन जाना, ये आपको प्रॉब्लम्स देखने को मिल सकती है। ऐसे में कामकाज के अंदर मन नहीं लगना, उसके कारण धननाश होने की स्थिति पैदा होना, ये आपको देखने को मिल सकता है। पर यहाँ पे बाहर निकलने के रास्ते भी आपको ज़रूर मिलेंगे। कोई ना कोई ऐसा मित्र हुआ, कोई ऐसा क्लाइंट हुआ, आपकी परेशानी को अपनी परेशानी समझ करके आपको यहाँ पे हेल्प दे सकता है। लेकिन यहाँ पे एक बात का ध्यान रखना है कि चाहे कितना भी बुरा समय चल रहा हो, इसका इस्तेमाल ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि बोला जाता है विनाश काले विपरीत बुद्धि। जब खराब समय आता है तो इंसान ना चाहते हुए भी गलत डिसीजंस जरूर लेता है। तो कहीं पे आपको कोई प्रवोक करने की कोशिश कर रहा है, आपको नुकसान हो रहा है, तो ऐसे में नुकसान होते हुए के अंदर गलत डिसीजन से उस नुकसान को एम्पलीफाई करने की बजाय, बढ़ाने की बजाय उसको कम करने के तरीके ढूंढिए। हो सकता है कि ऐसे समय में आप स्वयं डिसीजन ना ले पाएं, तो अपने से बड़े जो हैं घर के अंदर या तो फिर जो आपसे ज़्यादा एक्सपीरियंस्ड हैं, उनकी यहाँ पे हेल्प जरूर लीजिएगा। शुभ रंग ऐसे में रहेगा रेड कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं मकर राशि की, तो फोर्थ हाउस का चंद्रमा है जो कि नेगेटिव है, पर ऐसे में मित्र तारा का साथ मिल जाना अष्टक वर्ग में thirty one dots overall situation को 70% तक सपोर्ट में लाने का काम करता है, जिसके कारण मेंटली आपको प्रेशर जरूर देखने को मिल सकता है, इल्यूजन्स हो सकते हैं, कंफ्यूजन्स हो सकते हैं, पर ऐसे में कोई भी मॉनेटरी लॉसेस आज के दिन देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि आपको यहाँ पे 70% सपोर्ट मिल रहा है। हो सकता है कि लॉस हो सकता था, यानी कि आपने किसी को जो चेक काटना था वो ज्यादा अमाउंट का काट दिया, किसी को कैश देना था सौ रुपए दिए थे, वापस चेंज पकड़ाने के समय में पाँच सौ का आपने चेंज पकड़ा दिया, तो सामने कोई ऐसा सज्जन हो सकता है जो वापस उस चीज को क्लैरिफाई करके आपको नुकसान जो पहुंचने वाला था उससे रोक सकता है। ऐसे में हेल्थ वाइज थोड़ा परेशान जरूर होना पड़ेगा, चाहे छोटी मोटी कोई समस्या ही क्यों ना हो, पर वो परेशानी देने का काम तो जरूर करने वाली है। बस घर परिवार वालों से चाह करके या ना चाहते हुए भी बात करना किसी ऐसी चीज के ऊपर जिससे कि किसी को इमोशनली हर्ट हो, या तो फिर आपको मालूम है कि ऐसी बात करने से घर में कलह कलेश का वातावरण पैदा होता है, तो ऐसी बात को मत कीजिएगा। चाहे कितना भी जरूरी हो, इस बात को टालने की कोशिश कीजिए अगले दो दिन के लिए, उसके बाद में कीजिए, आपके लिए काफी ज्यादा हद तक पॉजिटिविटी यहाँ पे बन जाएगी और जो भी प्रॉब्लम है उसकी सॉल्यूशंस आपके सामने आएंगे। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए ब्राउन कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सेवन। अब बात करते हैं कुंभ राशि की, तो कुंभ राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा है, मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स। ये शानदार तरीके से आज के दिन को आपके लिए सफल बनाते हैं। सफलता जरूर मिलेगी, कोई भी इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं उससे लाभ जरूर मिलते हैं। खास तौर पे जब थर्ड हाउस का चंद्रमा होता है, ऐसे समय में इन्वेस्टमेंट्स करना, चाहे शॉर्ट टर्म कीजिए, चाहे लॉन्ग टर्म कीजिए, चाहे प्रॉपर्टी को लेकर के कीजिए, या तो फिर बुलियन मार्केट में आप हैं तो वहां पे ट्रेडिंग कीजिए, उससे आपको फायदा जरूर देखने को मिलता है। सुख, सम्मान, प्रतिष्ठा और पराक्रम में भी वृद्धि देखने को मिलती है। ओवरऑल काफी ज्यादा अच्छा हैप्पी डे जिसे बोलते हैं वो देखने को मिलता है। फ्राइडे का दिन है, इस फ्राइडे के दिन को एंजॉय कीजिए और ऐसे समय में जो मेहनत करते हैं उस मेहनत का फल जल्दी से जल्दी वापस आपको मिलेगा जरूर। तो ऐसे में मेहनत करने से चूकिएगा मत। हेल्थ वाइज कोई समस्या देखने को नहीं मिलने वाली और ऐसे समय में अपने परिवार को लेके बहुत ज्यादा उन पे प्रेम देखना, उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेम बरसाना, ये चीज आप जरूर करते हुए आज के दिन नजर आएंगे। शुभ रंग रहेगा आपके लिए येलो कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं मीन राशि की, तो मीन राशि के लिए राशि भाव से सेकंड हाउस का चंद्रमा होना, वध तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 32 डॉट्स, ओवरऑल यहाँ पे सिचुएशन आप बोल सकते हैं कि 45% तक सपोर्ट की बन रही है। ऐसे में रुपए पैसों का लॉस देखने को मिल सकता है, पर यहाँ पे बात यही आती है कि आपकी बुद्धि कितनी ज्यादा अच्छे से या तो फिर तेजी से चलती है।
लॉसेज मिलते हैं, पर उस लॉसेज को जितनी जल्दी अगर आप एक्ट करेंगे तो उसको मिनिमाइज कर सकते हैं, उस चीज़ पे आपको ध्यान देना है। डिससेटिस्फैक्शन बोला जाए या तो फिर सेटिस्फैक्शन की कमी जिसे बोला जाता है, संतुष्टि की कमी जिसे बोला जाता है, वो देखने को मिल सकती है। चाहे अच्छे से अच्छी जगह पे खाना खाने को मिल जाए, बड़े से बड़े सेलिब्रिटी से मिलना हो जाए, अपने लाइफ पार्टनर से बहुत प्यारा आपको बात करने को मिल जाए, पर कहीं ना कहीं पे कोई ना कोई कमी ऐसी निकल जाएगी कि आप उससे अपने आप जो इतना अच्छा माहौल था उसको खराब कर दें। बस यहाँ पे बात यही आती है कि इसका उपयोग करना है। यहाँ पे जब इंसान किसी चीज़ को लेकर के परेशान रहता है तो हर चीज़ में कमी निकालता है, तो ये चीज़ से आज आपको दूर रहना है। जो बड़े हैं, वृद्ध हैं, यानी कि 50-60 की एज के ऊपर हैं, उनको आंखों की परेशानी देखने को मिल सकती है और ये खास तौर पे कैटरैक्ट की प्रॉब्लम या तो फिर नंबर बढ़ने की प्रॉब्लम से परेशानी हो सकती है, जिसके कारण हेडेक हुआ, माइग्रेन की समस्या हुई, ये आपको देखने को मिल जाएगी। तो इससे थोड़ा सावधान रहिए और अगर ऐसा होता है तो डॉक्टर के पास में आज ही के दिन जाकर के कोई ना कोई ट्रीटमेंट ज़रूर अपने लिए स्टार्ट करवाइए। आज घर परिवार के साथ में किसी बात को लेकर के झगड़ा हो सकता है, पर काफी हद तक उसको वापस सुलझाने के अंदर या तो फिर बीच में बोला जाता है कि बीच में पड़ के कॉम्प्रोमाइज की सिचुएशन क्रिएट करना, वो करने में आप सफल जरूर आज के दिन होंगे। ऐसे में शुभ रंग रहेगा आपके लिए पीच कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर थ्री। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की कि दक्षिणा का महत्व क्या है। तो ब्राह्मणों की दक्षिणा हवन की पूर्णाहुति करके एक मुहूर्त यानी कि 24 मिनट के अंदर अंदर दे देनी चाहिए, वरना मुहूर्त बीतने पर 100 गुना बढ़ जाती है दक्षिणा। फिर उसके हाथ से किए जाने वाला हवन देवता और पितृ कभी प्राप्त नहीं करते। इसलिए ब्राह्मणों की दक्षिणा जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी देनी चाहिए। ऐसा बोला जाता है कि जैसे ही आपकी पूजा समाप्त हो उसी के साथ में दक्षिणा दे देना सबसे ज्यादा बेस्ट रहता है। ये जो कुछ भी कहा गया है उन सब का शास्त्रों में प्रमाण है। ऐसा नहीं है कि मैं यहाँ पे इसकी वजह से बोल रहा हूं कि ब्राह्मणों का कोई यहाँ पे अच्छा करे या बुरा करे। जिस चीज का प्रमाण है, जिस चीज के पीछे बेसिस है कि साइंस है, वही आपके साथ में यहाँ पे शेयर की जाती है। इसलिए चाणक्य ने कहा है नास्ति यज्ञो समो रिपु, मतलब यज्ञादि कर्म विधि से संपन्न हो तब लाभ, अन्यथा सबसे बड़े शत्रु की तरह है। गीता में स्वयं भगवान ने कहा है, बिना सही विधि से बनाया भोजन जिसे परिणाम में नुकसान करता है, वैसे ही ब्राह्मण के बोले गए मंत्र दक्षिणा न देने पर नुकसान करते हैं। शास्त्र कहते हैं लोहे के चने या टुकड़े भी व्यक्ति पचा सकता है, पर ब्राह्मणों के धन को नहीं पचा सकता। किसी भी उपाय से ब्राह्मणों का धन लेने वाला हमेशा दुख प्राप्त करता है।
और शास्त्रों में वर्णित इस पर कहा गया है, एक कहानी है, आपको कहानी बताता हूं, शायद से उसमें आपको कुछ मदद मिल सके। महाभारत का युद्ध चल रहा था और युद्ध के मैदान में सियार आदि हिंसक जीव योद्धाओं के गरम-गरम खून को पी रहे थे। इतने में ही धृष्टद्युम्न ने तलवार से पुत्र शोक से दुखी निशस्त्र द्रोणाचार्य की गर्दन काट दी। अब द्रोणाचार्य ने गरम-गरम खून को पीने के लिए सियारिन दौड़ते आए तो सियार अपने सियारिन से कहता है, यह ब्राह्मण का खून है, इसे मत पीना, यह शरीर को गला गला करके नष्ट कर देगा। तब उस सियारिन ने भी ब्राह्मण द्रोणाचार्य का रक्तपान नहीं किया। ऋषि मुनियों का कर के रूप में खून लेने पर ही रावण के कुल का संहार हो गया। इसलिए जीवन में कभी भी ब्राह्मणों के द्रव्य का अपहरण किसी भी रूप में नहीं करना चाहिए। अनुष्ठान, पाठ पूजन जब भी करवाएं, ब्राह्मणों को उचित दक्षिणा देनी आपको चाहिए है और दक्षिणा के अतिरिक्त उनके आने जाने का किराया हुआ या जो भी आप कर सकते हैं वो पूछ पूछ करके अलग से आपको जरूर देना चाहिए। यहां पे मेरा मतलब ये नहीं है कि अगर सामने वाला ब्राह्मण कपटी हुआ, खराब हुआ, तो वो कुछ भी बोले कि लाखों का आप यहाँ पे दे दीजिए, मैं आया हूं बिजनेस क्लास में, उसका टिकट मुझे दे दीजिए, तो वो सब आप दें। जो जस्टिफाइड है वो जरूर दें। उसके बाद विनम्रता से ब्राह्मणों की वचनों द्वारा भी संतुष्टि करते आशीर्वाद देना आपको चाहिए। ऐसा करने पर ब्राह्मण मुंह से नहीं बल्कि हृदय से आशीर्वाद देता है और तब यजमान का कल्याण होता है। जिस घर में इस तरह श्रद्धा से ब्राह्मण भोजन करवाया जाता है, वहां ब्राह्मण के रूप में स्वयं भगवान ही भोजन करने आते हैं। आशा करता हूं कि आज जो ये आपको दक्षिणा के बारे में जानकारी दिया हूं, इससे आपको कुछ अलग जानने को जरूर मिले। ऐसा हर कोई नहीं करता है, पर कुछ लोगों के साथ में मैंने ये होता हुआ देखा है, तो उसके कारण आज मुझे ये आप सभी के साथ में शेयर करने की जरूरत पड़ी। मैं कभी नहीं चाहता था कि ऐसी चीजें आप सभी के साथ में शेयर करूं कि किसी का हक खाने से क्या आपको नुकसान हो सकता है। पर यहां पे बात आती है जब ब्राह्मणों की, जो इंसान आपके लिए कर्म करके अपने घर को, अपने परिवार को चलाने की कोशिश करता है, तो उसके साथ में कपट करना उससे बड़ा पाप और कोई नहीं हो सकता। हमेशा की तरह यही प्रार्थना करता हूं कि आप और आपका परिवार सदैव सुखी रहे, संपन्न रहे, सुरक्षित रहे, घर में बड़े बूढ़ों का साथ और आशीर्वाद हमेशा आपके साथ में बना रहे। तब तक मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। जय श्री राम एवं जय हिंद।